हे गाइज वेलकम बेक तो माई यूटूब चैनल तो आज का टॉपिक है वो पेडिकर एट हो पाउलर तो गाइज यहाँ पे में नेल पैन को रिमूफ क्या कर रहे हैं फिर पेडिकर तब में गरम पानी देंगे और रोस्ट पाउदर मिक्स करेंगे अच्छी फ्रैकनस के लिए अब यह चेक कर रहे हैं कि पानी जादा घरन तो नहीं फिर पैरो को पेडिकर तब में शोक करेंगे और कुछ ताइम के लिए रख देंगे देन हमारे जो च्वी टिकल्स होता है न उससे इस तरह से पुश्च किया जाता है हमारे जो नेल है वो इवेन लगे इसलिए अब हमारे जो च्वी टिकल्स है उससे कट किया जाता है इससे हमारे जो डेट स्कीन है वो निकल जाए यह दिखने में थोड़ा और लगता है कि यह थोड़ा दर्ड होगा अब लेकिन ट्रस्ट मी गाई से बिल्कुल भी दर्ड नहीं होता है यह देट स्कीन होता है जो कट कर देते हैं अब नेल बलफर के हैल्फ से नेल्स को क्लीन किया है ताकि नेल्स और इवन लगे और जितने भी देट स्कीन और डर्ड है वो निकल जाए अब सेम प्रोसेस मेरे सेकंड पेरों में भी कर रहा है ताकि नेल्स फाइल से मेरे नेल्स को शेप दे रहा है ताकि नेल्स शुंदर लेगे और आप चाहो तो कोई भी शेप दे सकते हैं स्क्वेर शेप राउंड शेप मैंने राउंड शेप दिया है मुझे बहुत अच्छा लगते राउंड शेप तो गाइज अब मेरे पेरों को श्क्रबिंग कर रहा है ताकि जितने भी डैट स्कीन है वो निकल जाए अच्छे से मसाज करते हुए तो लाँ और सेपना दितने गया है को शेप बहुत छोगते हैं से कि जितने गाउंड ऐल मेरे पेरों को श्क्छे सेप लाँ मैंने से अच्छा जिकल्ण कर णे मेरे पेरों को फिर पेरों में क्रीम एप्लाई कर देंगे ताकि मेरे पेर बहुत जादा मॉस्टराइज रहे इनके हाथ से जो मसाज लेते ना वह बहुत ही शांदार होता है पेरों में बहुत आराम फील होता है बहुत अच्छा वाला फील होता है अब मेरे पेरों में स्टील फूद स्क्रबर से स्क्रब कर रहे है जो डेट स्कीन है वो इसली निकल जाए एन पेर बहुत बहुत जादा सॉफ्ट और स्मूथ हो जाए गाईज आप देख सकते है जो डेट स्कीन है वो कितना इसली निकल गया है तो अब मिनी ब्रस के हैल्प से मेरे पेरों पेर है और एरिया जो है अच्छे से क्लीन कर रहे है ताकि जितने भी दर्ट जमा हुआ है वो निकल जाए अब यह पैदिकर का प्रोसेस का यह लास्ट है यह पर पैदिकर यह क्लीन होने के बाद पैदिकर कम्प्लीट होता है मेरे सेकंड पैरों भी सेम प्रोसेस कर रहे है तो यह देखिए गाइस मेरा पैदिकर करने का इतना ज्यादा सुन्दर लग रहा है तो गाइज यह था मेरा आज का वीडियो अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कर देए और साथी बेल आइकन को भी प्रेस कर देजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अप्लूद करूँ आप तक नोटिफिक्शन जरूर पहुँचाए अगले वीडियो में तब तक करें टेक केर बाई बाई